हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है और आशा करता हूं कि आप सब लोगों की पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी और आगे भी आप ऐसे ही पढ़ते रहें। जो रेगुलर हमारे चैनल में बने हुए हैं और जो कि रेगुलर नहीं है वो भी अच्छे से पढ़ाई करते रहें, ठीक है। तो आज कुछ चीज़ें आप लोगों से कहने आया हूं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ सजेशन देना चाहता हूं कि आप लोगों ने कई बार कई वीडियो को देख करके थोड़ा सा विचलित हुए होंगे। वास्तव में एक सितंबर से जो मध्य प्रदेश की जो शिक्षा नीति है वो लागू होगा, तो उसमें अब क्या होगा? अभी कई लोगों के मन में यही सवाल और जवाब है और कई लोगों का कमेंट यही है कि सर बताइए कि कोर्स कितना कम होगा, कैसे पढ़ाई करना है। तो सबसे पहले मैं बता दूं मेरे भाइयों, मैंने कई टीचरों से बात किया और ऐसे टीचर नहीं जो कि प्राइवेट स्कूल में, गवर्नमेंट स्कूल पे हैं। अभी टीचर खुद कहते हैं कि हमें खुद नहीं पता कि कितना पढ़ाना है, कितना नहीं पढ़ाना है, सिलेबस कितना परसेंट कम हुआ। अब सोचिए, गवर्नमेंट के तरफ से कोई भी अभी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया कि इतना सिलेबस कम करा जाएगा। कुछ परसेंटेज कम हो गए तो डेफिनेट है, ये तो सबको पता है क्योंकि छह महीने में हंड्रेड परसेंट कोर्स हो नहीं सकते। अब इतना भी लेट नहीं होना चाहिए क्योंकि कोई बच्चा यदि मोबाइल से पढ़ाई करेगा तो हंड्रेड परसेंट कोर्स नहीं कर पाएगा, वो भी छह महीने में। अच्छा, बारह भागों में बांटा गया, बारह भागों में किस भाग को, किस चैप्टर को, किस स्थिति पे पढ़ाई करना, ये चीज अभी कुछ भी क्लियर नहीं किया गया है, ठीक है। आज आप देख रहे हैं कि उनतीस अगस्त हो चुका है और इसके बाद भी अब टाइम बहुत कम बचा हुआ है एक सितंबर आने के लिए। अब टीचरों का यहाँ पे यही जवाब रहता है कि हमें खुद समझ में नहीं आता कि ये क्या हो रहा है। गवर्नमेंट टीचरों की बात कर रहा हूं, कई टीचर यही बोले कि ये बिल्कुल शिक्षा नीति वास्तव में सही है, लेकिन ये समझ में नहीं आता कि अब पढ़ाना क्या चीज है, क्या नहीं पढ़ाना, क्या कैसे, खुद उनको नहीं पता, क्योंकि गवर्नमेंट अभी खुद उनको ये सिलेबस नहीं भेजा है कि इस सिलेबस को पढ़ाई करवानी है। अब ऐसी स्थिति में हम लोगों को क्या करना चाहिए, हमारे जितने भी स्टूडेंट हैं उनको क्या करना चाहिए? मैं आप लोगों से सबसे यही कहना चाहता हूं कि मेरे भाई, जैसे जो कि आप गर्मी से पढ़ाई करते आ रहे हो उस सिलेबस को आप पूरा हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करो। चीजें समझो पहले मैं क्या कहना चाहता हूं कि जो भी आप गर्मी से पढ़ते आ रहे हो उसको बिल्कुल आप रिवीजन करो, बेहतरीन उसको तैयार करो, अच्छे से तैयार करना, ठीक है। पहला स्टेज यही मैं कहना चाहूंगा कि जो भी आपने पढ़ा यदि उसमें से सिलेबस हट भी जा रहा है लेकिन उसको आपको अच्छे से पढ़ लेना। अच्छा, अब आगे चलकर क्या करना है कि पंद्रह दिन में एक चैप्टर रहेगा। अब उस चैप्टर के यदि आपने पढ़ रखा है, उस चैप्टर को यदि आपने पढ़ रखा है तो आगे अब उसी हफ्ते में आपको क्या पढ़ाई करना है, तो आपको ध्यान रखना कि आगे पढ़ाई करते चलना है, आगे पढ़ाई करते चलना है। क्यों? क्योंकि आपको हंड्रेड परसेंट पढ़ाई करनी है, क्योंकि ये दोबारा आपको पढ़ने का समय नहीं मिलेगा, इसलिए आपको हंड्रेड परसेंट पढ़ाई करनी है। तो जो आगे समय रहेगा, जो आपके पास बचत होगी, जो आपने पढ़ाई कर लिया उस हफ्ते में आपको वही चीज पढ़ाया जा रहा है, उसको रिवीजन के तौर पर रखो और बाकी आगे के चलकर आगे वीडियोज देखो, आगे पढ़ाई करो, है ना। आप लोगों को, आप लोगों को जानते हैं कि मैं वीडियो डेली देता हूं और साथ में परचेस करना हो तो नोट्स भी परचेस कर सकते हैं। जिनको भी कंटेक्ट नंबर लिखा है, कंटेक्ट नंबर आप ले सकते हैं nine six eight five two nine nine one four nine. तो यहां से आप नोट्स भी परचेस कर सकते हो जिससे आपकी वीडियो तैयारी हो सके। आप किसी भी स्टेट से हो, एमपी बोर्ड के, तो मैं खासतौर से एमपी बोर्ड से हूं तो कोई दिक्कत नहीं हो, मात्र सौ रुपए में दे रहा हूं। इसके लिए मैं आप लोगों को कहना चाहता हूं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, और मात्र ये उनको सेवा दे रहा हूं जो कि मेरे चैनल में रेगुलर स्टूडेंट हैं, जो पढ़ाई करना चाहते हैं, उनके लिए ये सुविधा है, ठीक है। तो आप लोगों को यही स्ट्रेटजी अपनानी है कि पढ़ाई करते रहना है, जो पीछे का पढ़ाई कर ली उसको रिवीजन भी करते चलना है, क्योंकि चाहे भले सरकार थर्टी परसेंट कम कर दे, आपको सेवेंटी परसेंट पढ़ाए, लेकिन आपको कहीं ना कहीं टाइम मैनेज करके स्टूडेंट प्लीज यार हंड्रेड परसेंट पढ़ाई करनी है, क्योंकि आपके स्कूल तो अब जाना नहीं है, जो भी ऑनलाइन क्लासेस रहेगी। अब ऐसे कई सारे स्टूडेंट हैं, कई सारे परेशानियों से झेल रहे हैं कि सारे कुछ लोग तो जियो के मोबाइल से पढ़ते हैं। अब जियो के मोबाइल से बेचारे कैसे पढ़ाई करेंगे? शुद्ध वो यदि छह घंटा ऑनलाइन पढ़ाई शुरू कर देना जियो के मोबाइल से, तो आंख आंख में क्या बताई प्रॉब्लम आ जाएगी, कुछ भी दिखता ही नहीं। जियो के मोबाइल छोटा सा मोबाइल कैसे होता है? तो उन लोगों के लिए बहुत बड़ी समस्या बनी हुई है यार। मेरे गांव में भी ऐसे कई बच्चे जिनके पास मोबाइल ही नहीं है, वो तो इतना परेशान है, इतना परेशान है कि मैं आप लोगों को खुद ऐसा वीडियो लाऊंगा जो कि मैं दिखाऊंगा कि वास्तव में लोग कितने परेशान हैं, क्योंकि यहां पर मात्र 50% लोगों के पास मोबाइल है। जो गरीब है उनके पास मोबाइल कहां से? लोग कहते हैं गरीब आज कोई नहीं है। अरे भैया बहुत से गरीब हैं यहाँ, बहुत गरीब है जिनके पास दो वक्त खाने की रोटी नहीं है, तो मोबाइल कहां से खरीदे? बहुत लोग कहते हैं आज इंडिया में कोई गरीब नहीं, गरीब नहीं है, सब अमीर हो चुके, मोदी सरकार ने ऐसा दे दिया वो दे दिया। मैं मैं समझता हूं कि सब कुछ दे दिए, सब कुछ दे दिए, लेकिन फिर भी आज तक गरीबी नहीं है। किसी के रहने के लिए घर बनवा दोगे, लेकिन उसके खाने के लिए सबसे बड़ी चीज होती है खाने के लिए। झोपड़ी पे रहकर भी जीवन जी सकता है, लेकिन खाना बिल्कुल चाहिए ही चाहिए। जिसके पास दो इंच जमीन नहीं है, कुछ खेती नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो उनका क्या हालात होता होगा। तो मुझे और ये शिक्षा नीति का विरोध करना अच्छा नहीं लगता, बट इस चीज में जरूर मैं विरोध करता हूं कि ऐसे कई बच्चे हैं जो कि अपने गरीबी से हालात से लेकर अपने ना मोबाइल खरीद सकते हैं। अच्छा, मोबाइल किसी तरीके से खरीद ले, कुछ भी बेच के, कुछ भी कहीं से एडजस्ट करके, लेकिन कुछ ऐसे बच्चे जिनके पास रिचार्ज कराने के पैसे नहीं है। मेरे पास डेली एक से दो से चार बच्चे ऐसे कमेंट करते हैं कि सर मेरे पास रिचार्ज कराने के पैसे नहीं है, लेकिन एक, एक लोगों का रिचार्ज कराने में ढाई सौ रुपए लगता है, समझिए। तो अभी मैं इतना बड़ा यूट्यूबर भी नहीं हूं कि इतना ज्यादा मात्रा में हेल्प कर सकूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे रहते हैं, मैं किसका किसका हेल्प करूं, तो अभी ये हेल्प नहीं कर पा रहा हूं, क्योंकि कई बच्चे सीधा कहते हैं सर मेरे पास रिचार्ज का ऑप्शन, मतलब मेरे पास पैसे नहीं है तो रिचार्ज करवा दीजिए किसी तरह से, तो एक महीने का चार्ज ढाई सौ रुपये लगता है। तो कई बच्चे इस तरह कमेंट करते रहते हैं मेरे भाई, लेकिन मैं इतना बड़ा भी यूट्यूब नहीं ना, मैं यूट्यूबर हूँ ना, इतना ज़्यादा इनकम होता है यार कि इतना ज़्यादा भी इन्वेस्ट कर सकूँ। थोड़ा बहुत मैं छोटे गरीब बच्चों को इन्वेस्ट करना भी चाहता हूँ, लेकिन अभी इतना भी बड़ा ज़्यादा पॉपुलैरिटी नहीं है कि बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकूँ, इसलिए मैं माफ़ी चाहता हूँ जो बच्चे कमेंट किया करते हैं कि सर प्लीज़ व्हाट्सएप पे डायरेक्ट मैसेज करते हैं कि सर बैलेंस थोड़ा रिचार्ज करा दीजिए, तो प्लीज़ मेरे भाइयों मैं आप लोगों के लिए वीडियो निःशुल्क दे रहा हूँ, आप निःशुल्क सेवा पा रहे हैं, पढ़ाई बेहतरीन करो, ठीक है, जितना मैं हो सकता है अपनी आप से सेवा करता हूँ आप लोगों का। तो यही छोटा सा इन्फॉर्मेशन था मेरे भाइयों, प्लीज़ आप लोग पढ़ते रहना। शिक्षा नीति में कुछ भी बदलाव नहीं आ रहा, क्योंकि आज से मतलब पाँच से छह दिन हो चुके हैं, कोई भी नया नोटिफिकेशन नहीं आ रहा। इसका मतलब ये है कि स्टूडेंट की शिक्षा नीति बदलाव नहीं होगी। तो इस टाइम पे लाइट जा चुका है, ठीक है। तो मिलते हैं स्टूडेंट अगले वीडियो में। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नए चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। अगले वीडियो मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।